नमस्कार, मैं Sunil Verma आपका स्वागत करता हूं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform अनअकैडमी पर। आप सभी को गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत है एक नए प्रयास में, एक नए अभ्यास में। हम बात करेंगे Human Geography के विषय में। geography के बहुत से इम्पोर्टेंट सेगमेंट हम लोगों ने कवर किए, वर्ल्ड geography कवर किया, इंडियन geography कवर किया, और इसी प्रयास में मैंने जो है कि क्लास इलेवेंथ का जो ncert है उसको भी मैंने कंप्लीट करवा दिया था। लेकिन आज से एक नया प्रयास प्रारंभ कर रहे हैं और हम बात करेंगे Human Geography की इस ncert पर। यह जो ncert है इतनी कॉन्सेप्चुअल है और इतनी फैक्चुअल है कि अगर दोनों के सामंजस्य को हम स्थापित कर लें तो हमारा geography अर्थात भूगोल को देखने का जो नज़रिया है वह बदलेगा। और कैसे बदलेगा आज से ही देखिएगा। यह जो ncert है यह बहुत कम लोग पढ़ते हैं और इसके पीछे का कारण यह है कि कई बार हमसे कोई ये कह देता है कि यहाँ से जो प्रश्न हैं वो थोड़े कम आते हैं, लेकिन अगर आपको geography में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो इस ncert का कोई विकल्प नहीं है। जी हाँ, अगर आप कोई भी भूगोल का सिद्धांत लिखते हैं, geography की कोई चीज़ लिखते हैं, और अगर उसमें ह्यूमन नहीं है, व्यक्ति नहीं है, फिर वो geography कैसे, भूगोल कैसा। तो आज से यहाँ पर हम एक इतिहास बनाने का प्रयास करेंगे और ये जो इतिहास है ये बहुत आसान तरीके से बनाया जा सकता है। इतिहास हमें यह बनाना है कि ये जो Human Geography है इस पे हमारी पकड़ इतनी मजबूत हो जाए जिससे हम इसको फिजिकल geography के अन्य सेगमेंट से कोरिलेट कर सकें। जब हम इसको जोड़ लेंगे, अर्थात सभी geography के यूनिट्स को एक साथ जोड़ लेंगे, आप देखिएगा आपका जो आंसर है, उसका जो प्रेजेंटेशन है, उसका जो डायमेंशन है, उसको लिखने का जो नज़रिया है और एग्जामिनर को जो प्रभावित करने की आपकी क्षमता है वह कितनी ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो आज से हम लोग इस ncert को लेकर आगे बढ़ेंगे। आप लोगों में से बहुत से स्टूडेंट्स से का यह एक रिक्वेस्ट किया जा रहा था कि सर थोड़ा सा अगर हमें इंग्लिश में भी कुछ कंटेंट मिलता तो हम आपके स्पेशलाइजेशन का लाभ उठा सकते थे। तो एक प्रयास किया गया है यहाँ से और देखते हैं प्रयास कितना सफल हो पाता है। तो आपको जो कंटेंट है वह हिंदी में भी मिलेगा, इंग्लिश में भी मिलेगा और दोनों ही माध्यमों में हमारा प्रयास होगा कि आप तक न सिर्फ कॉन्सेप्ट पहुंचे, फैक्ट पहुंचे, बल्कि geography का एक डायनामिक अप्रोच आपका विकसित हो चुके। तो आप सभी का स्वागत है। इसी session को हम लेकर आगे बढ़ेंगे। प्लीज़ एक बार कंफर्म कर दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है कि नहीं? प्लीज़ एक बार कंफर्म कर दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है कि नहीं?
पहुंच रही है? Good evening, good evening, good evening. मेरी क्लास में सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि क्लास से ज़्यादा पीडीएफ की डिमांड बच्चे आप करते हो। अरे बच्चे, पीडीएफ अगर पढ़ना है तो देखो हमारा जो नोट्स है ये इस किताब से बना है। अगर आपको सिर्फ पीडीएफ चाहिए, क्लास नहीं समझना है, पीडीएफ ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगता है, किताब को उठाइए, पढ़ डालिए, अपने आप आप क्या हो जाएंगे, इस सब्जेक्ट के मास्टर हो जाएंगे। ठीक है, पीडीएफ उतना ही है। देखो पीडीएफ में तो सभी चीज़ें किताबों में लिखी हुई हैं। अगर पीडीएफ पर आपकी डिपेंडेंसी है तो इसको जितना जल्दी छोड़ सकते हैं छोड़ दीजिए। लेक्चर का कोई भी सब्स्टिट्यूट नहीं होता, कोई भी सब्स्टिट्यूट। अगर आप देखें तो बड़े-बड़े जो लेक्चर होते हैं वहाँ क्या पीडीएफ मिलता है क्या? कोई आपको समझाने के लिए आता है तो पीडीएफ लेकर आता है क्या? पीडीएफ तो सिर्फ इस वजह से होता है कि हाँ, हम जो पढ़ रहे हैं उससे कुछ हम फैक्ट हैं जो हम नोट नहीं कर पा रहे हैं, तो हम अगर पीडीएफ मिल जाएगा तो थोड़ा सा रिवाइज करना आसान हो जाएगा। अभी क्लास स्टार्ट नहीं हुई, पीडीएफ सर, पीडीएफ, पीडीएफ, अरे बच्चों थोड़ा सा, थोड़ा शांति रखो, है ना। चले तो session को स्टार्ट किया जाए, session को स्टार्ट किया जाए। एक सेकेंड दे दें, आ, मैं माइक चेक कर लूँ। ओके, आवाज़ आ रही है? Thank you so much, thank you so much. चले तो थोड़ा सा आप लोग कोऑपरेट कीजिए और session को थोड़ा अपने दोस्तों और मित्रों के साथ शेयर कर लीजिए। इस session को अपने दोस्त और मित्रों के साथ शेयर कर लीजिए थोड़ा सा। चलिए ठीक है, आ जाते हैं। तो हम लोग जुड़े हुए हैं इंडिया के सबसे बड़े लर्निंग platform अनअकैडमी पर। आप भी अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हैं। ये फीचर्स हैं, रिजल्ट्स हैं, परिणाम हैं। यहाँ पर इंडिया के टॉप एजुकेटर से आप पढ़ सकते हैं। यह जो हमारी सीरीज हम लोगों ने प्रारंभ किया है, इसमें हम बात करेंगे human geography की इस ncert पर। आप देख सकते हैं क्लास ट्वेल्थ की यह ncert है। टॉपिक मैं डिस्कस कर रहा हूँ, सीरीज को मैं लेकर आगे बढ़ रहा हूँ, तो मेरे विषय में संक्षिप्त जानकारी यहाँ पर है। यह मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है Sunil Verma Unacademy, link video के डिस्क्रिप्शन में, इसको ज्वाइन कर लीजिए। इससे क्या फ़ायदा होगा कि आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। जैसे अभी देखिए अनअकैडमी के Subscription अर्थात कोर्स पर 20% आपको डिस्काउंट मिल रहा है, अर्थात लोएस्ट प्राइस पर आपको अनअकैडमी का कोर्स और Subscription मिल रहा है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, मैं उसका एडमिन हूँ, आप मुझे पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं और पर्सनल मैसेज भेजकर आप कोर्स ले सकते हैं। हमारी टीम आपको पूरी अनअकैडमी के कोर्स की जानकारी दे देगी। तो देख सकते हैं 20% डिस्काउंट। कई बैच स्टार्ट हुए हैं, आप यहाँ पर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। ईएमआई अर्थात मंथली बेसिस पेमेंट पर भी कोर्स आपके लिए अवेलेबल। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं अपनी ncert पर, ठीक है।
अच्छा, मुझे एक चीज़ बता दीजिए, यह ncert आप में से कितने लोगों के पास है? यह जो ncert जो आपके स्क्रीन पर है और मेरे हाथ में है, यह कितने लोगों के पास है यह ncert? अजीत राव, मैं आज नया हूं सर, क्या आप फुल कंप्लीट ncert कोर्स करा रहे हैं? प्लीज़ टाइम बता दो। अरे बच्चे, थोड़ा सा कमेंट कम करो, अगर नए हो तो थोड़ा सा पहले क्लास देखो, पहले क्लास का लेवल देख लो, पसंद आएगा तब तो पूरा कोर्स का डिटेल लोगे। नहीं है, नहीं है, अधिकांश लोगों के पास यह ncert नहीं है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ncert ले लीजिएगा। फिर प्रश्न ये आएगा कि सर अगर हम ncert ले लेंगे तो इस क्लास का बेनिफिट क्या होगा जब हमें ncert ही पढ़नी है? तो ncert इसलिए मत लीजिएगा कि आपको पढ़ना है, ncert सिर्फ इसलिए लीजिएगा ताकि आप मुझे क्रॉस चेक करते चलें, कहीं सर ने कोई लाइन तो नहीं छोड़ दिया, कोई फैक्ट तो नहीं छोड़ दिया, कोई कॉन्सेप्ट तो नहीं छोड़ दिया। मैं इस तरह से छोड़ छोड़ कर पढ़ाने पर और जल्दी जल्दी कूदा फांदी पर भरोसा नहीं करता हूँ। मैं जो भी पढ़ाता हूँ व्यवस्थित तरीके से पढ़ाता हूँ, भले ही समय जितना भी लग जाए। लेकिन जैसा कि आप लोगों से मैं बार-बार एक रिक्वेस्ट करता हूँ, आपका सपोर्ट नहीं रहेगा तो कोर्स कितना लंबा चलेगा ये मुझे भी नहीं पता। आपने जहाँ जहाँ सपोर्ट किया वह कोर्स उतना ही लंबा चला। यह जो कोर्स है, अगर आपको कंटेंट पसंद आए तो सपोर्ट बनाए रखना, कोर्स लंबा चलेगा और एक एक अक्षर जो किताब में है, जो ncert में है, वह आपके दिमाग में छपेगा। आज अपनी कंडीशन आप देख लो, और जब यह ncert की 10 से 15 क्लासेस हो जाएं उसके बाद अपनी कंडीशन देखना और अपनी समझ का लेवल देखना, अपना प्रेजेंटेशन देखना। लेकिन इसके लिए क्या करना होगा, पढ़ना होगा, कंसंट्रेशन के साथ क्लास में बैठना होगा, कॉपी पेन लेकर बैठना होगा, जो मैं एक्सप्लेन करूं उसको लिखते चलिए, नोट्स बनाते चलिए, ताकि बेहतर फायदा इसका उठा सकें। ठीक है, चलिए हम आ जाते हैं। तो मैं पह-, सबसे पहले आपको इसका इंडेक्स दिखा देता हूं। ये हमारा ncert है, तो इसकी ncert को देखिए, ये रहा ncert। मैं इसको खोल देता हूं और जब मैं इसका खोलूंगा तो इसमें पहला जो यूनिट है, पहला जो यूनिट है वो जीएस के किसी काम का नहीं है, यहाँ पर देख सकते हो। और मैं इसको पास में कर देता हूं ताकि और आप आसानी से देख लो। तो यहाँ पर देखोगे तो मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र बताया गया है। स्वाभाविक है, इसमें से हो सकता है दो से चार परसेंट लोगों का geography ऑप्शनल हो, तो उन्हीं को विषय क्षेत्र समझना होगा कि आखिर ये मानव भूगोल जो है उसमें हम क्या अध्ययन करते हैं। यह बिल्कुल भी आपके जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से एक भी ऐसा फैक्ट नहीं है जो आपको जानना चाहिए। दो पेज का पहला जो चैप्टर है उसको हमने स्किप किया क्योंकि मानव भूगोल का विकास के विषय में बहुत संक्षिप्त जानकारी दी गई है। अगर उसमें जैसे फाउंडर होते हैं कि किसी सब्जेक्ट की खोज किसने किया, जनक कौन है, ऐसी चीज़ें होती तो मैं रख देता, लेकिन यहाँ पर जो चीज़ है जो आपकी क्लास स्टार्ट होगी वह है आपका सेकंड यूनिट, और सेकंड यूनिट है विश्व जनसंख्या। आप देखिए वितरण, घनत्व और वृद्धि। आप एक और चीज़ देखिए कि हमने इस NCERT को आपके लिए पढ़ा है, खुद समझा है और तब हम समझाने जा रहे हैं। ये जो मैंने अंडरलाइन किया है ये इस चीज़ का प्रमाण है कि हर जगह यहाँ पर बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। तो चलिए मैं आपको एक एक इसके टेक्स्ट से परिचित करवाता हूँ और आप देखिए 10 से 15 दिन इस क्लास का सपोर्ट बनाए रखिए। आपकी संख्या आज कम है, संख्या जितनी ज़्यादा होगी आपको नोट्स उतना ही बेहतर मिलेगा और क्लासेस उतनी ही लंबी होंगी। चलिए यहाँ पर आ जाते हैं। हमारा जो पहला टॉपिक है वह है विश्व जनसंख्या, वितरण, घनत्व और वृद्धि। इस चैप्टर में बहुत कुछ बताया गया है, हम उस पर नहीं जाएंगे। हम सबसे पहले इस NCERT का एक लाइन हम आपको पढ़ना चाहते हैं। देखो ये रहा आपका चैप्टर स्टार्ट हुआ है और ये देखिए इमेज है सेम वही, और ये वाला जो बॉक्स है इस बॉक्स को हम पढ़ते हैं, यहीं से हमारा चैप्टर स्टार्ट हो रहा है, राइट। चलिए यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, तो अगर आप चाहें तो जो जिस लैंग्वेज में आप कंफर्ट हो उसको देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिएगा, स्वर्ण से नहीं वरन केवल स्त्रियों और पुरुषों से एक राष्ट्र मजबूत और महान बनता है। यहाँ पर चीज़ों को अंडरलाइन कीजिए और देखिए human geography की है NCERT आपके दिमाग की कितनी नसों को खोलती है, कितना आपको सोचने और समझने पर यह मजबूर करती है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्वर्ण से नहीं वरन केवल स्त्रियों और पुरुषों से एक राष्ट्र मजबूत होता है। इसका मतलब यह है कि अगर कहीं पर यह लिख कह दिया जाए किसी जाति विशेष के आधार पर राष्ट्र नहीं बनता, क्योंकि जातियां बाद में बनती है, पहले जन्म से हम या तो पुरुष होते हैं या स्त्री होते हैं, और जहां के पुरुष और स्त्री जितने सक्षम होंगे वह देश उतना ही महान होगा, और आप महान देश में ही हम लोग हैं। अर्थात हम लोगों ने देखा है कि हमारे बीच के ही कुछ जो है कि हमारे नायकों ने, कुछ नायिकाओं ने किस तरह का इतिहास रचा है और उसमें जाति कहीं पर भी नहीं आती। इसलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर कुछ आ, जो हमारी मानसिक बंधने हैं उसको NCERT तोड़ने का प्रयास कर रहा है। पहला लाइन, स्वर्ण से नहीं वरन केवल स्त्रियों और पुरुषों से एक राष्ट्र मजबूत और महान राष्ट्र बनता है। सत्य और सम्मान की खातिर जो डटे रहते हैं और जो कष्ट झेलते हैं, जो परिश्रम करते हैं, और जब वह परिश्रम कब कर रहे हैं, जो बाकी लोग क्या कर रहे हैं, निद्रा गमन कर रहे हैं, अर्थात सो रहे हैं, जो साहस दिखाते हैं, और साहस कब दिखा रहे हैं, जब बाकी लोग भाग खड़े होते हैं, वही लोग राष्ट्र के स्तंभों की गहरी नींव डालते हैं और आकाश तक उसे ऊंचा उठाते हैं। राल्फ वाल्डो इमर्सन, इनकी यह लाइनें, ये पंक्तियां हम अपने ऊपर देखें। क्या क्या लिखा दिया इन्होंने। इन्होंने कहा कि सम्मान और सत्य और सम्मान, अर्थात गांधी जी के विचार यहाँ पर बहुत प्रमुखता से उभर कर आ रहे हैं। हमारे जितने स्वतंत्रता सेनानी थे उन्होंने भी सत्य और सम्मान की लड़ाई की लड़ी, उन्होंने भी जो है कि समानता के लिए लड़ाई लड़ा, उन्होंने देखा कि अंग्रेज किस प्रकार के अत्याचार कर रहे हैं। तो सत्य और सम्मान की खातिर जो डटे रहते हैं, चाहे वह इंडिविजुअल हो या कोई व्यक्ति हो, कोई ग्रुप हो या कोई संगठन हो या कोई देश हो, जो सत्य और सम्मान की खातिर डटा रहता है, जो बहुत से अनेकों कष्ट झेलता है, जो दिन रात परिश्रम करता है, जैसे आप कर रहे हैं। जब आप इस समय पढ़ रहे हैं, बाकी लोग क्या कर रहे होंगे, पार्क में घूम रहे होंगे, चाय पी रहे होंगे, तो आप क्या कर रहे हैं, और दूसरों से अलग आप मेहनत कर रहे हैं। जब दुनिया सो रही होती है तो UPSC वाले न सिर्फ जग रहे होते हैं, बल्कि किताबों की एक एक अक्षरों को वह क्या कर रहे होते हैं, चाय और कॉफ़ी की तरह पीकर अपनी नींद को नहीं भगा रहे होते हैं, अपने अंदर जोश भर रहे होते हैं, ऊर्जा भर रहे होते हैं। ऐसे ही अगर आप कर रहे हैं, अगर आप साहस दिखाते हो, आप डरते नहीं हो किसी चीज़ से कि परिस्थितियां विपरीत हैं, समय विपरीत है, मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगी, यह विचारों से आगे बढ़कर आप साहस दिखाते हो, संकल्प लेते हो, तो आप भी इतिहास बनाओगे। और क्योंकि ऐसे ही लोगों ने इतिहास बनाया है। आज जितने भी आप बड़े लोगों को देखो, उनकी संघर्ष की कहानियों को सुनना, यह बात आपको बहुत ही सत्यार्थ लगेगी, सत्य के करीब लगेगी। आप अपने जीवन पर लागू कर कर देखो, आपका जीवन भी इसी तरह से सत्य और वास्तविक नजर आएगा। तो ये लाइन यहाँ पर, ये जो लाइन है ये क्यों कोट की गई है, आखिर ये चैप्टर की स्टार्टिंग में इसको क्यों बताया गया है, क्योंकि ये जो पूरा चैप्टर है यह यहाँ पर एक ह्यूमन बीइंग की बात करता है, अर्थात मानव की बात करता है। और यह जो मानव है ये भीड़ भी हो सकता है, और यह जो मानव है यह संसाधन अर्थात रिसोर्स भी हो सकता है। डिपेंड करता है कि हमने अपनी जनसंख्या, अपने मानव, अपने यहाँ के लोगों को कितना संसाधन बनाया है, अर्थात कितना हमने रिसोर्स के रूप में उनको ढालने का प्रयास किया है या फिर हमने उनको ऐसे ही छोड़ दिया है। जैसे आप अफ्रीका महाद्वीप लो, आप अगर अफ्रीका महाद्वीप लेंगे तो अफ्रीका महाद्वीप को डार्क कॉन्टिनेंट अर्थात अंध महाद्वीप कहा जाता है। पता है क्यों? क्योंकि वहाँ पर टेक्नोलॉजी का विकास नहीं हुआ है, क्योंकि वहाँ पर साइंस का डेवलपमेंट उतना नहीं हुआ है, क्योंकि वहाँ की जनसंख्या अभी बहुत स्किल्ड नहीं हो पाई है, उनका जीवन स्तर अभी कमज़ोर है, नीच आ, है और इसके वजह से वहाँ पर संसाधनों का उपयोग भी नहीं हो पाता है। लेकिन अगर आप देखें तो अफ्रीका इतना बड़ा महाद्वीप और उसके कंपेयर में देखिए एक देश जिसका नाम है जापान, छोटा सा देश है और संसाधन के नाम पर कुछ भी नहीं है। जी हाँ, संसाधन के नाम पर कुछ भी नहीं है। इसको क्या मिला है तोहफे में? इसको मिला हुआ है अर्थक्वेक अर्थात भूकंप, इसको मिला हुआ है तोहफे में सुनामी, इसको मिला हुआ है ज्वालामुखी अर्थात वॉल्केनो की क्रिया। लेकिन यहाँ पर इनकी जो जनसंख्या है, ये लोग क्या है, साहस दिखा रहे हैं, यह अपने राष्ट्र के निर्माण के लिए दिन रात एक कर रहे हैं और इन्होंने इसी के कारण इतिहास रचा है, इतिहास बनाया है। और इनके पास अगर यह बहाने के लिए करें कि हमारे पास क्या है, तो ना तो इनके पास पर्याप्त लोहा है, ना इनके पास कोयला है, ना इनके पास पेट्रोलियम है, ना अन्य मिनरल्स हैं, ना तो इनके पास कृषि का बहुत बड़ा मैदान है। छोटा सा एरिया और चुनौतियां हजारों प्रकार की, लेकिन लोगों का संकल्प है कि देश को हमेशा ऊपर उठाए रखना है। वर्ष 2011 में यहाँ पर सुनामी आती है और पूरा जापान सहम सा जाता है। विश्व में पहली बार इस घटना के बाद से परमाणु आपातकाल की घोषणा की जाती है। ऐसा लगा कि वहाँ के जो परमाणु रिएक्टर हैं उनमें विस्फोट होगा और फिर से वही घटना दोहराई जा सकती है जो द्वितीय विश्व युद्ध में थोपी गई थी। अर्थात आपको पता है कि हिरोशिमा और नागासाकी पर बम गिराए गए थे। जापान तब भी नहीं टूटा और यहाँ पर भी नहीं टूटा। छः महीने तब हुए थे जब जापान ने अपने आप को फिर से उसी तरह से बना लिया। यह हमारा जो देश है, जिस देश के संसाधनों का हम उपभोग कर रहे हैं, जिसकी हवा, मिट्टी, पानी का हम उपभोग कर रहे हैं, इसकी कीमत को हम नहीं समझ रहे हैं। लेकिन अगर आपको ये सब चीज़ें संघर्ष करके प्राप्त करनी होती तो हमें में से बहुत से लोग भाग जाते और जो भागने वाले होते हैं वह इतिहास नहीं बनाते हैं। अर्थात आपको यहाँ पर दो चीज़ें हैं, आप एक ह्यूमन बीइंग हैं, मैं एक ह्यूमन बीइंग है। हमें अब क्या करना है, हमें अब यहाँ का नागरिक बनना है। और नागरिक कैसा बनना है, जो क्या होगा, इतिहास बनाएगा, देश को आगे लेकर जाएगा।
क्लियर है क्या यहां तक? यह जो लाइन है, क्या हम इसकी इंपॉर्टेंस को समझ पा रहे हैं कि आखिर मानव भूगोल को हमें किस तरह से देखना और समझना है? ये लाइनें आगे चलकर और अपना व्यापक रूप धारण करेंगी, इनका डायमेंशन और खुलने वाला है। क्लियर है? क्लियर है? एक आईडी है चमकू, ये लिखना है जी मास्टर जी, और उन्होंने एकदम गुस्से वाला इमोजी लगाया। भैया काहे की नाराजगी, हमने कौन सा आपका जमीन ले लिया? हाँ, हमने कौन सी आपकी जमीन ले ली, ऐसे नाराज हो रहे हो। चलिए ऐसा करिए, थोड़ा सा देखो, बहुत अच्छी क्लास होने वाली है, मैं सही बता रहा हूँ, जिस तरह से NCERT पढ़ा रहा हूँ पढ़ लेना। फिर से ओपन चैलेंज कह रहा हूँ कि जिनका geography ऑप्शनल होगा फिर इसी NCERT के आधार पर आप उनसे बात करके देखना, आप कितना पॉजिटिव फील करोगे जब बात करके देखना, क्लास में आके बता देना। ठीक, चल आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। जी मास्टर जी कुछ नहीं, फिर से उन्होंने गुस्से वाला इमोजी, लगता है उनके साथ कुछ आज गलत हुआ है, बच्चे के साथ लग रहा है कुछ गलत हो गया है, वो बहुत गुस्से में है। मैं कितना भी मुस्कुरा लूं, गुस्सा है कि कम होता ही नहीं। चलिए आइए, ये हमारा जो विश्व है इसमें हम अपने देशों को देख रहे हैं। मैंने एक बार प्रयास किया कि मैं आपको वर्ल्ड का पॉपुलेशन का मैप दिखा दूं, लेकिन दिक्कत यह है, और इसकी जिम्मेदारी भी आपको उठानी होगी, कि अगर आप खुद देखो, आप सर्च कर लेना वर्ल्ड का मैप, वर्ल्ड पॉपुलेशन मैप, आप अभी भी करके मुझे गलत साबित कर सकते हो। आपको इंडिया का मैप कहीं सही मिलता ही नहीं है। हमारा ये जो क्षेत्र है ना पीओके वाला, इसको अधिकांश जो है मीडिया क्या करती है, इसको पाकिस्तान का हिस्सा बताती है। इसी के कारण मैं दिखा नहीं पा रहा हूं कि कहां पर कितनी पॉपुलेशन है। बहुत प्रयास किया तो हमारी टीम ने कहा कि सर आप इनको ये दिखा दीजिए कि आज इतना जन्म हुआ है, आज इतनी मृत्यु हुई है, डेथ इस साल इतनी हुई है और आज इतने लोगों की मृत्यु हुई है, पॉपुलेशन ग्रोथ दिस ईयर इतना है, अर्थात इतनी पॉपुलेशन बढ़ी है, और पॉपुलेशन ग्रोथ आज ही के आज केवल इतनी जनसंख्या बढ़ी है, और टोटल जनसंख्या कितनी है गूगल कर लीजिए। हर सेकेंड आप देखेंगे तो कई लोग जन्म ले रहे हैं और कई लोग हमारे बीच से जा रहे हैं। अब इस पॉपुलेशन के डिस्ट्रीब्यूशन, चूंकि देखिए हमारा जो टाइटल है वितरण, घनत्व और वृद्धि। अब आप कहोगे कि सर क्या सिर्फ आप इसी से बताओगे, क्या आप ये नहीं दिखाओगे कि टेक्स्ट देखो बच्चे, ये देखो, ये टेक्स्ट ही टेक्स्ट है, देख लो पूरा हिंदी इंग्लिश दोनों में टेक्स्ट मिलेगा, बहुत टेक्स्ट है, टेक्स्ट पर आएंगे लेकिन टेक्स्ट का कूद फांद मत मचाइए, चीजों को समझिए।
अगर हम इस मैप को देखें, अर्थात हम अपने ग्लोब को देखें, तो यह NCERT आगे के पन्नों में आपसे ये इस मैप के विषय में जिक्र करेगी और यह बताने वाली है NCERT कि कहाँ पर पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है। अब देखिए हम इसके लिए क्या करते हैं, मान लेते हैं ये हमारी पृथ्वी है, ये हमारा इक्वेटर है, ठीक है। इस पृथ्वी का ये इक्वेटर है, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। तो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा से अगर पोलर एरिया में जाएं तो जनसंख्या बढ़ेगी या कम होगी, यह NCERT बताएगा। दूसरा, अगर पूरब की ओर जाएं और पश्चिम की ओर जाएं तो जनसंख्या कहां पर कम हो, होगी, ज्यादा होगी, वह बताएगा। साथ ही साथ अगर हम इस मैप को देखें तो हमें पता चलेगा कि पूरे वर्ल्ड में न तो एक जैसी स्थलाकृति है, अर्थात सभी जगहों पर मैदान नहीं है, सभी जगहों पर पठार नहीं है, सभी जगहों पर पर्वत नहीं है, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग जो है कि स्थलाकृति है। और यह जो अलग-अलग प्रकार की स्थलाकृति है, हर जगहों पर स्थलाकृति के अनुसार जो मानव का जीवन है वह अलग-अलग तरह से निर्भर दिखाई देता है। जहां पर कृषि के विकास के लिए अनुकूल दशाएं होंगी या फिर जीवन यापन करने के लिए जहां पर अनुकूल क्लाइमेट होगा, रिसोर्सेस होंगे, कृषि कार्य के लिए उपयुक्त जगह होगा, पानी की उपलब्धता होगी, वहां का टेम्परेचर अर्थात वहां का क्लाइमेट सूटेबल होगा, वहां जनसंख्या ज्यादा पाई जाएगी। अधिक जनसंख्या वाले अगर हम क्षेत्रों को देखें तो आप इस एरिया को क्या कर सकते हो, ऐसे सर्किल कर सकते हो। यह दुनिया का, यह पूरी दुनिया का या कहें पूरे वर्ल्ड का, यह पूरे वर्ल्ड का वह एरिया है जो सबसे ज़्यादा डेंस है। अर्थात यहाँ की डेंसिटी, डेंसिटी को भी आगे मैं समझाने वाला हूँ, लेकिन अब ये समझ लीजिए कि यहाँ पर लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है। एक वर्ग किलोमीटर में कई कई हजार लोग देखने को मिलेंगे। जैसे दिल्ली में जब आप आएंगे तो दिल्ली में जब आप मुखर्जी नगर में पढ़ने आएंगे तो व्यक्ति टकरा कर चल रहा है, वह दरअसल जानबूझकर नहीं टकरा रहा, क्योंकि हर व्यक्ति टकरा रहा है, जगह नहीं है। तो जैसा दिल्ली है, मुंबई है, कोलकाता है, ये शहर है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में है। चाइना में देख लो, दक्षिण पूर्व एशिया वाले क्षेत्र में देख लो, वर्ल्ड की सबसे डेंस पॉपुलेशन आपको यहाँ पर दिखने वाली है। ठीक है, तो ये जनसंख्या का अधिक क्षेत्र हुआ। अब उसके बाद जब आओगे तो थोड़ा सा पश्चिम की ओर आओ, यहाँ पर जनसंख्या आपको कम मिलेगी। कारण क्या है, यहाँ पर डिजर्ट है, मरुस्थल। फिर यहाँ पर आओगे तो यह जो भाग है यहाँ पर भी जनसंख्या क्या होगी, कम मिलेगी। जनसंख्या यहाँ पर ज़्यादा मिलेगी, जनसंख्या यह यूरोप का जो किनारे वाला भाग है यहाँ ज़्यादा मिलेगी। जैसे जैसे अंदर की ओर जाओगे जनसंख्या क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। कोई भी महाद्वीप, यहां पर मैं फिर से क्लियर कर दूं, कोई भी महाद्वीप अगर लोगे, ऑस्ट्रेलिया ले लो, अफ्रीका ले लो, आप जो है कि साउथ अमेरिका ले लो, नॉर्थ अमेरिका ले लो, किसी भी महाद्वीप में अगर आप अंदर की ओर जाओगे तो क्या होगा, पॉपुलेशन घटेगा। इसका मतलब यह है कि जो विश्व की बड़ी आबादी है वह कोस्टल एरिया और उन क्षेत्रों में रहती है जहां पर कृषि कार्य उपलब्ध है, कृषि के लिए अनुकूल दशाएं हैं, जीवन यापन के लिए संचार, यातायात, परिवहन के साधनों की उपलब्धता है, व्यापार से लेकर अन्य गतिविधियों को सुचारू रूप से जहां चलाया जा सकता है वहां पर जनसंख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। अगर आप इन क्षेत्रों में आ जाएं तो यहाँ पर तो आपको क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ बर्फ देखने को मिलेगा और यहाँ पर कुछ जीव देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए, अगर आप देखेंगे तो यह जो रेखा है, यह जो रेखा है, इसके बाद का जो क्षेत्र है यहाँ पर तो इंसान है ही नहीं। अब आप में से कुछ कह देगा कि सर आपने यहाँ पर गलत फैक्ट बताया, मैं पूछूंगा क्या गलत बता दिया? आप कहोगे सर ये जो अंटार्कटिका है यहाँ पर रिसर्च स्टेशन है, यहाँ पर बहुत से लोग रहते हैं। मैं आपसे कहूँगा कि आपकी जानकारी भी दुरुस्त है, मैंने जो कहा वो भी दुरुस्त है। यहाँ पर जो लोग इस रिसर्च स्टेशन में रहते हैं वो उनका घर नहीं है। वो ये नहीं कह सकते कि नहीं साहब अब तो हम यहीं रहेंगे, हमारा बर्फ में दिल लग गया है, यहीं बर्फ खाएंगे, बर्फ पिएंगे, बर्फ की हवा लेंगे, नहीं कर सकते। स्थायी निवास वहां नहीं बनाया जा सकता, वहां पर सिर्फ रिसर्च स्टेशन बनाया जा सकता है। तो हम यहां पर जनसंख्या के इस वितरण को देखने वाले हैं, ठीक है। तो आगे चलकर फिर से मैं इस मैप को बार-बार आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा कहां पर जनसंख्या कम है और ज्यादा है। तो आपको लग रहा होगा कि अच्छा सिर्फ इतना बताने के लिए आप इतनी बड़ी-बड़ी बात कर रहे हो कि यहाँ पर जनसंख्या कहाँ कम और ज़्यादा है, वो तो हमको पता है, हम रट कर बैठे हैं। बात सिर्फ जनसंख्या वितरण की नहीं है। जब हम जनसंख्या वितरण की बात करेंगे, लो आपको बता ही देता हूँ, राज खोल ही देता हूँ, जो NCERT डायमेंशन क्रिएट करवाती है उसको समझ लीजिए। जब हम जन, अरे बच्चों क्या हो गया, जब हम जनसंख्या के वितरण पर बात करेंगे तो दरअसल यह NCERT आपको सोचने और समझने पर यह मजबूर करेगी कि आखिर वहां पर जनसंख्या का घनत्व कम और ज़्यादा क्यों है। जनसंख्या घनत्व अगर कम और ज़्यादा है तो वहां के संसाधन पर अर्थात वहां के रिसोर्स पर किस तरह का दबाव देखा जा रहा है, वहां पर कौन-कौन सी इंडस्ट्री विकसित हुई है, वहां पर कौन-कौन सी नई क्लाइमेटिक कंडीशंस अर्थात जलवायु से संबंधी चुनौतियां उत्पन्न हो रही हैं, कौन से वहां पर इन्वायरमेंटल जो इशू हैं वह क्रिएट हो रहे हैं, इन सब चीजों को देखेंगे अर्थात Human Geography के सभी डायमेंशंस को हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको लेकर आ जाता हूं इसके दूसरे टेक्स्ट पर। तो पहला मैंने आपको देखो, ये देखो, कहाँ गया, ये रहा। पहले हमने आपको इसकी व्याख्या कर दी, यह जो हमने स्लाइड है दिखा दिया, और उसके बाद हम आते हैं अब इस पर, यह जो स्लाइड है इसको दिखाते हैं, ठीक है। ये इसलिए मैं दिखाते रहूंगा ताकि आपको भरोसा रहे कि हमने कुछ भी छोड़ा नहीं है, हम यहाँ पर जोड़ते चलेंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं, ठीक है। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है कि नहीं? प्लीज बताइए, समझ में आ रहा है कि नहीं? एक बार पॉजिटिव थंबनेल बनाइए, समझ में आ रहा है कि नहीं? समझ में आ रहा है तो लाइक कौन करेगा बच्चों? जब आपको समझ में आपको आ रहा है तो लाइक कौन करेगा? आप ही करोगे ना। समझ में आ रहा है तो लाइक कर दीजिए, नहीं आ रहा है तो फिर से समझा देता हूं, आइए देख लेते हैं। तो विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि, अर्थात आगे के पैराग्राफ में यह जो NCERT है यह निम्न पक्षों पर बात करने वाली है। यहाँ पर जनसंख्या के वितरण की बात की जाएगी, घनत्व की बात की जाएगी और वृद्धि की बात की जाएगी, अर्थात पॉपुलेशन के डिस्ट्रीब्यूशन, डेंसिटी और ग्रोथ की बात की जाएगी। इन तीनों ही शब्दों को पहले NCERT एक्सप्लेन करती है, बताती है, फिर आपको आगे लेकर चलती। चलिए, जनसंख्या, पहला जो शब्द है जनसंख्या। तो जनसंख्या से तात्पर्य जन की संख्या से है, अर्थात उस क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या से। अर्थात जब हम जनसंख्या की बात करते हैं तो सभी जीवों को हम शामिल नहीं कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। हम जब जनसंख्या की बात कर रहे हैं तो अगर यहाँ पर लिख दिया जाए कि जनसंख्या से तात्पर्य किसी क्षेत्र में रहने वाले सभी जीवों से है, तो जीवों को हम जैव विविधता में देखते हैं, बायोडाइवर्सिटी में देखते हैं, पॉपुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। जब जनसंख्या मतलब उसमें जन जुड़ा हुआ है, जन के मतलब है लोग, तो population refers to the number of people, number of people living in the particular area। अर्थात कोई क्षेत्र, जैसे मान लेते हैं ये, एक सेकंड दीजिए, हमको पृथ्वी अपनी अच्छी कर लेने दीजिए, ठीक है, ठीक है, ये रही हमारी पृथ्वी, मान लेते हैं ये हमारी पृथ्वी और इस पृथ्वी में ये रहा हमारा इक्वेटर। तो आखिर किसी एरिया में, कोई एरिया यह हो सकता है, कोई यह एरिया हो सकता है, कोई यह एरिया हो सकता है, कोई भी एरिया हो सकता है। तो जनसंख्या तात्पर्य जन की संख्या अर्थात लोगों की संख्या, लोगों का मतलब है हम और आप लोगों की संख्या, उस क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या को जब हम डिनोट करते हैं, बताते हैं, तो उसके लिए जो शब्द यूज करते हैं जनसंख्या। जनसंख्या के अंतर्गत हम क्या-क्या देखते हैं, प्रश्न आएगा कि अच्छा हम सिर्फ ये देखते हैं कि वहां पर कितने लोग हैं, नहीं, जब हम जनसंख्या की बात करते हैं, जैसे आपने सुना होगा कि जनगणना होती है, तो क्या जनगणना में सिर्फ ये देखा जाता है क्या कि किसी गांव में कितने लोग हैं, शहर में कितने लोग हैं? ये तो बड़ा आसान होता। नहीं, जब हम जनसंख्या की बात करते हैं तो दरअसल हम जन के विषय में, लोगों को विषय में बहुत सी जानकारियों को चाहते हैं, बहुत सी जानकारियों को हम एकत्रित करते हैं और वह जानकारियां हमारे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती हैं। इसलिए जनसंख्या की स्टडी करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जनसंख्या के अंतर्गत किसी क्षेत्र विशेष में हम क्या-क्या पता करते हैं, हम पता करते हैं लोगों की आयु। तो जैसे आप देखते हैं भारत के विषय में कहा जाता है कि भारत एक युवा देश है, भारत एक युवा देश है। तो आखिर ये युवा कैसे हो गया? सिर्फ हम और आप युवा हैं इस वजह से हम युवा देश कह दें? नहीं, दरअसल युवा देश इस वजह से कहा जाता है क्योंकि यहां पर अभी जन्म दर ज्यादा है। और जन्म दर ज्यादा होने का मतलब क्या है? जन्म दर कि अभी जो बच्चे जन्म ले रहे हैं वह आगे के समय में और किशोर होंगे, युवा बनेंगे। तो जैसे आप युवा बन चुके हैं, आने वाली जो जनरेशन है उसमें अधिकांश लोग ऐसे होंगे जो युवा होंगे, जो कि अभी किशोरावस्था में हैं या जो अभी बचपन में क्या कर रहे हैं, खेलकूद कर रहे हैं। जैसे आने वाले समय में upsc में फाइट क्या होगी और बढ़ेगी। कारण क्या है कि लोगों को जब पता चलेगा आपने क्रैक कर लिया, आपने क्रैक कर लिया, तो क्या करेंगे, यह जो युवा है उसको भी चाहिए पावर। देश सेवा तो कहने के लिए इंटरव्यू में आप बोलते हो, आपको तो मेन चाहिए होता है पावर, और पावर के साथ कुछ और चाहिए होता है। लेकिन देश सेवा के लिए अगर आगे बढ़ोगे, जिसने देश सेवा किया, देश को समर्पित किया, उसके लिए हमारा ये जो देश है कभी किसी चीज़ के लिए मोहताज नहीं होने देता। आपको दुनिया अपने आप क्या कर देती है, सब कुछ दे देती है। देश सेवा मेन रखिएगा, ठीक है। तो हम जनसंख्या की जब बात करते हैं तो यह देखने का प्रयास करते हैं कि आखिर कितने बच्चे कितने हैं, वृद्ध कितने हैं, महिलाएं कितने हैं, पुरुष कितने हैं, ठीक है, वह क्या-क्या कार्य कर रहे हैं, सभी चीजों को। इससे क्या होगा, अगर आप खुद समझो, आप किसी जिले के अधिकारी हो, आपको पता ही नहीं है कि वहां पर किस एज के लोग ज्यादा हैं, ओल्ड एज के लोग ज़्यादा हैं, मेल ज़्यादा हैं, फीमेल ज़्यादा हैं, तो आप पॉलिसी कैसे बनाओगे? तो पॉलिसी बनाने के लिए, पॉलिसी की इम्प्लीमेंटेशन के लिए अपने कार्यों को सही या उस क्षेत्र के संसाधनों के बेहतर उपयोग के लिए, जब तक आपको पता ही नहीं कि वहां पर कौन लोग रहते हैं, तब तक आप पॉलिसी कैसे अच्छी बना लोगे, कैसे वहां के संसाधनों का दोहन कर लोगे, कैसे आप बेहतर मैनेजमेंट करोगे। संसाधनों का अच्छे से दोहन ना कर पाना, मैनेजमेंट ना कर पाना और आपके क्या हुआ बच्चों, कुछ दिक्कत आ गई थी क्या? क्लास रुक गई थी क्या? मुझे तो ये भी नहीं पता कि रुकी कहाँ थी क्लास। कितना देर हो गया क्लास रुके? क्लास रुके कितना देर हो गया, थोड़ा कुछ बताएं मुझे। कितने देर हो? दो मिनट हो गया बस, अभी बंद हुआ क्या? अच्छा, एक से दो मिनट बताना लो। अच्छा, हमने आयु वाली बात पूरी कर ली थी, जेंडर हमने स्टार्ट किया था क्या? जेंडर स्टार्ट किया था क्या हमने? अब तो बफरिंग नहीं कर रहा है ना? ठीक, ओके, ठीक है, ठीक है, चलो वो टेक्निकल इशू आ जाते हैं बच्चों, मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो अब हमें यहाँ से बात करना है, जेंडर हमने स्टार्ट किया था ना, चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऑल क्लियर, ओके ठीक है। एक बार session को थोड़ा सा अपने दोस्तों और मित्रों के साथ शेयर कर लीजिए, एक बार session को थोड़ा सा, ओके चल यहाँ पर आइए। तो देखिए, जब हम जनसंख्या की बात करते हैं तो जनसंख्या में क्या होता है, जेंडर भी शामिल होता है। आप खुद समझिए कि अगर हम कहते हैं हमारे यहाँ पर लैंगिक विषमता है, लैंगिक विषमता का मतलब क्या है कि जेंडर के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन होता है। तो अगर किसी यहाँ किसी क्षेत्र में पता चले कि महिलाओं की संख्या बढ़ रही है तो वहाँ पर कई तरह के सामाजिक अपराध उत्पन्न होते हैं। कहीं पर अगर महिलाओं की संख्या घट रही है, इसका मतलब ये है कि वहाँ पर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, वहाँ पर भ्रूण हत्या, कन्या हत्या जैसी चीज़ें हैं और यह किसी समाज के अवरुद्ध होने और रुकने का प्रमाण हो। इसलिए जब हम जनसंख्या की बात करते हैं तो उसमें जेंडर की भी बात करते हैं। हम ये भी देखते हैं किस जाति धर्म के लोग रहते हैं, ताकि हम उनकी सामाजिकता को समझ सकें, हम ये देख सकें कि किस जाति के लोगों की क्या कंडीशन है, हम उनको कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ हम ये देखते हैं कि आखिर उस क्षेत्र के लोग कौन सी भाषा बोलते हैं। जैसे भारत के संदर्भ में जब हम जनसंख्या के आंकड़ों को एकत्र करते हैं, इन सभी जानकारियों को हम एकत्रित करते हैं जिससे हमें पता चल सके कि कौन सा व्यक्ति कौन सी भाषा बोलता है, किस तरह से वह कार्य करता है। इसमें हम साक्षरता को भी देखते हैं, अर्थात ये देखते हैं कि हमारी कितनी जनसंख्या कितनी पढ़ी लिखी है, कैसे हम और उसको बेहतर कर सकते हैं, उसको योग्य बना सकते हैं। इसी के साथ साथ हम जब जनसंख्या की बात करते हैं तो जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति अर्थात ट्रेंड को समझना होता है।
और ट्रेंड को क्यों समझना होता है कि जब तक हम ट्रेंड को नहीं समझेंगे तब तक हमें कैसे पता होगा कि कितने लोगों की जनसंख्या बढ़ रही है, कितने लोगों का जन्म हो रहा है, कितने लोगों की मृत्यु हो रही है, किस एज के लोगों की जन्म और मृत्यु का क्या कंडीशन है। तो हम यहाँ पर क्या देखते हैं, हम उनकी जनसंख्या वृद्धि के ट्रेंड को देखते हैं कि किस क्षेत्र में जनसंख्या वृद्धि का ज़्यादा है, किस क्षेत्र में कम है, वहाँ के लिए क्या पॉलिसी होनी चाहिए, इन सभी चीज़ों के लिए हम ये देखते हैं। घनत्व तो देखते हैं, जैसे कि भारत में ही ले लीजिए तो अगर हम पश्चिमी भारत की बात करें तो जनसंख्या घनत्व तो कम मिलेगा। अगर हम जो है कि पूर्वोत्तर भारत, एकदम पूर्वोत्तर भारत देखें तो वहाँ पर जनसंख्या घनत्व तो कम मिलेगा। लेकिन वहीं गंगा का जो मैदानी क्षेत्र है वह क्षेत्र देखें तो वहाँ पर उच्च जन घनत्व देखने को मिलेगा। अर्थात एक ही देश के अलग अलग क्षेत्र में उच्च जन घनत्व और निम्न जन घनत्व आपको देखने को मिल रहा है। तो इससे क्या पता चलता है कि जब हमारे पास ये जानकारी होगी तो उसी हिसाब से हम क्या करेंगे, पॉलिसी बनाएंगे, उसका इंप्लीमेंटेशन भी उसी तरह से कर सकेंगे। जब हम जनसंख्या की बात करते हैं तो हम हमें लोगों का व्यवसाय भी देखना होता है, कौन क्या व्यवसाय कर रहा है, कौन लोग औद्योगिक क्रियाओं में लगे हैं, कितने लोग सेवा में लगे हैं, कितने लोग जो है कि प्राथमिक क्रियाओं में लगे हैं, ये सब हम देखते हैं। इसमें हम ग्रामीण और नगरीय जनसंख्या के अनुपात को भी देखते हैं ताकि हमें पता चल सके कि गांवों का विकास कैसे करना है, गांवों के लिए हमें कितना खर्च करना होगा, गांवों के लिए क्या बेहतर पॉलिसी हो सकती है, प्रवास कितना हो रहा है, माइग्रेशन कितना हो रहा है, शहरी जो विकास हो रहा है वह कैसे बेहतर हम कर सकते हैं, इन सब चीज़ों को देखते हैं। इसका मतलब हम जनसंख्या में सिर्फ लोगों की संख्या नहीं देखते। तो अगर आपसे कहीं कोई पूछ ले कि क्या हम जनसंख्या के अंतर्गत सिर्फ लोगों की संख्या देखते हैं जैसा कि ऊपर लिखा है, तो इसका मतलब है कि नहीं, जनसंख्या में चूंकि जन है और ये जो जन है यह कई तरह की विशेषताओं को अपने में समेटे है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हैं, आपके हर व्यक्ति के परिवार में कोई किसान कोई किसान होंगे आपके पिताजी, कोई व्यवसाय करते होंगे, कोई मजदूरी करते होंगे, कोई बिजनेसमैन होंगे, हर तरह के लोग हैं, हर जाति हर धर्म के लोग हैं। तो ये सभी जानकारियाँ हमें और आपको एक दूसरे की कैसे पता है, जनसंख्या के आधार पर। इसीलिए जब हम पॉपुलेशन की बात करते हैं तो age, gender, caste, religion, language, literacy के ट्रेंड को हम समझते हैं, पॉपुलेशन ग्रोथ के ट्रेंड को समझते हैं, हम उनके ऑक्यूपेशन को, हम उनके रूरल और अर्बन एरिया के रेशियो को देखते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले फैक्ट पर। विश्व की जनसंख्या असमान रूप से, अर्थात NCERT अभी अगले ही पैराग्राफ में, पहले ही पैराग्राफ ही चल रहा है, अभी देखो ये पहला ही पैराग्राफ अभी चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर विश्व की जनसंख्या असमान रूप से विपरीत है। जैसे एशिया के संदर्भ में ही देखें तो जॉर्ज बी क्रेसी की टिप्पणी है कि एशिया में बहुत अधिक स्थानों पर कम लोग रहते हैं और कम स्थानों पर बहुत अधिक लोग रहते हैं। और अगर यह टिप्पणी को देखा जाए तो यही भी ये पूरे वर्ल्ड के लिए भी अप्लाई होती है। अर्थात अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किसकी टिप्पणी है कि कम क्षेत्र पर अधिक लोग, एशिया के संदर्भ में किसने ये टिप्पणी की है कि कम कम क्षेत्र में अधिक लोग और अधिक क्षेत्र में कम लोग रहते हैं, तो उनका नाम क्या है? जॉर्ज बी क्रेसी यहां पर भी लिखा है। और जॉर्ज जो बी क्रेसी ने जो एशिया के संदर्भ में बात कहा था वही बात तो पूरे विश्व में लागू होती है। अगर आप इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करें तो हमें इस मैप का सहारा लेना होगा। इनका ये कहना है कि यह जो क्षेत्र हम देख पा रहे हैं, यह देखिए, यह जो क्षेत्र हम देख पा रहे हैं, यह वाला जो क्षेत्र, यह जो क्षेत्र हम देख पा रहे हैं, यह जो क्षेत्र देख पा रहे हैं, यह जो क्षेत्र देख पा रहे हैं, यह जो एरिया देख पा रहे हैं। अब देखो एशिया कितना बड़ा है, लेकिन सबसे ज्यादा जनघनत्व तो आपको यही मिलेगा। बाकी यह जो पूरा क्षेत्र है, यह जो पूरा क्षेत्र है, यहाँ पर जनघनत्व तो क्या होगा, कम देखने को मिलेगा। ऐसे इसको कर लो, अर्थात बड़े एरिया पर कम जनसंख्या, छोटे एरिया पर अधिक जनसंख्या। यही बात जॉर्ज वी क्रेसी ने एशिया के संदर्भ में कहा था। लेकिन वह एशिया के विषय में उन्होंने जरूर कहा, लेकिन अगर हम देखें तो यही बात क्या होती है, पूरे वर्ल्ड के पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन को भी क्या करती है, डिफाइन करती है। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? क्या यहां तक हम समझ पाए? क्या यहां तक हम समझ पाए? समझ पाए? ओके, ठीक, आगे बढ़ते, आगे बढ़ जाता। चमकू, अच्छा चमकू क्यों नाराज हो तुम हमसे? चमकू नाराज क्यों हो? ये कब तुम कब स्माइली वाला इमोजी भेजोगे? मैं इसीलिए कमेंट देख रहा हूं, शायद तुमने स्माइली वाला इमोजी भेज दिया हो। हमेशा गुस्से में हो, क्यों इतना गुस्सा हो? हाँ फिर से देखो, फिर से वही भेज दिया तुमने। चमकू तुम खुश हो जाओ थोड़ा सा। चलिए आ जाओ, अगले आगे बढ़ते हैं। तो अब विश्व में जनसंख्या के वितरण का प्रारूप, ठीक है, इसको देखिए। अब देखिए मैं इसको फिर से आपको NCERT दिखा देता हूं, फिर से NCERT दिखा देता हूं जो अभी मैंने आपको पढ़ाया, ठीक है। ये देखो, अभी देखो ये पहला चैप्टर, ठीक है, और देखो सबसे पहले हमने इस पर बात की, देखो ये वाला मैंने बॉक्स आपको डिफाइन किया, उसके बाद हम जो है कि यहाँ पर ये वाला जो भाग है, ये वाला जो भाग, इसको हमने डिफाइन किया, ये वाला। अब हम इसके नीचे वाले भाग को इसको डिफाइन करने जा रहे हैं, ठीक है। अब इसको डिफाइन करने जा रहे हैं।
चल यहाँ पर आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपने NCERT का देखा होगा, तो इसमें हमें क्या करना है, वर्ल्ड के डिस्ट्रीब्यूशन पर हमें यहाँ पर बात करना है, ठीक है, वर्ल्ड के डिस्ट्रीब्यूशन पर। तो जनसंख्या के वितरण और घनत्व के प्रारूप से किसी क्षेत्र की जननांकीय विशेषताओं को समझने में मदद मिलती है। अब यहाँ पर बड़ी बड़ी बात यहाँ पर इन्होंने लिख दी कि जननांकीय विशेषताओं को समझने में हमें क्या होता है, आसान होता है। जननांकी विशेषता कुछ नहीं है, ये सब क्या है, जननांकी विशेषता के ही भाग है। अर्थात जब हम पॉपुलेशन को यह देखते हैं कि किसी एरिया में कितने लोग हैं, कहाँ पर लोग ज़्यादा हैं कम हैं, तो हम क्या पता करेंगे किस एज के हैं, किस जेंडर के हैं, किस जाति के हैं, किस धर्म के हैं, क्या भाषा बोलते हैं, कितने लिटरेट हैं, वो सभी चीज़ों को हम देखते हैं। तो जनसंख्या वितरण दरअसल यह बताता है कि कहाँ पर किस तरह के लोग कितने अधिक और कम रहते हैं, ठीक है। तो जनसंख्या के वितरण और घनत्व के प्रारूप से किसी क्षेत्र की जननांकी विशेषताएं, कौन सी विशेषताएं यहां पर ये जो लिखी हुई हैं, इनका क्या होता है पता चलता है। भूपृष्ठ पर जो है कि जनसंख्या को, जनसंख्या भूपृष्ठ पर हम जो फैले जनसंख्या को क्या करते हैं, जनसंख्या वितरण कहते हैं। इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी पर ऐसा तो नहीं है कि सभी जगह पर इक्वल लोग रहते हैं, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग जनघनत्व हमें देखने को मिलता है। कहीं पर जनघनत्व ज़्यादा अर्थात लोगों की संख्या ज़्यादा, कहीं पर जनघनत्व कम अर्थात लोगों की संख्या हमें कम देखने को मिलती है। और इसी में लिखा है कि विश्व की जनसंख्या के 90% लोग विश्व के सिर्फ और सिर्फ 10% स्थल भाग पर फैले हुए हैं। आपको पता है यह जो हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी का लगभग 71% जो भाग है वह क्या है, जल है। बाकी जो 29% भाग है वह क्या है, स्थल है। लेकिन इस स्थल का भी बहुत सा बड़ा एरिया ऐसा है जहां पर जनसंख्या नहीं पाई जाती, जैसे कि पोलर एरिया, जैसे कि हमारा डेजर्ट वाला एरिया, मरुस्थल वाला एरिया, जैसा कि माउंटेन एरिया, ठीक है। ये ऐसे एरिया हैं जहां पर पॉपुलेशन कम है। इसी के कारण यह अगर आप पूरे विश्व की जनसंख्या को देखेंगे तो आपको एक आश्चर्यजनक फैक्ट और डेटा मिलेगा कि 90% लोग सिर्फ और सिर्फ 10% स्थल पर फैले हुए हैं। जैसे और इसको अगर हम आसान करें और इसको आसान करें तो भारत में भारत में दूसरी सबसे बड़ी आबादी रहती है, जो कि अब क्या होगा, कुछ ही समय बाद अगले साल हम चाइना को पीछे छोड़कर हम विश्व की सबसे बड़ी आबादी वाले देश बन जाएंगे। लेकिन भारत का जो क्षेत्रफल है वो पूरे विश्व के क्षेत्रफल का कितना है, 2.4%, और आबादी कितनी है, लगभग 17% है कि नहीं, फैक्ट है कि नहीं? अरे भैया, हम लोग बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर हमारा एरिया है।
और यहाँ पर पॉपुलेशन कितना है, लगभग 121 करोड़ अगर हम 2011 की जनगणना माने। और हमारे पास टोटल ये जो एरिया है ये पूरे वर्ल्ड के, पूरे पृथ्वी के एरिया के कितना है, एक छोटा सा हिस्सा ही तो हम क्या करते हैं, धारित करते हैं। ठीक इसी तरह से अगर पूरे विश्व में इसी तरह से जनसंख्या के वितरण को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि हम लोग क्या करते हैं, 90% लोग 10% स्थल भाग पर रहते हैं, तो बाकी 90% स्थल भाग पर क्या रहते होंगे, 10% लोग रहते होंगे। तो बड़ा एरिया, जैसे अंटार्कटिका में कोई रहता है नहीं, ग्रीनलैंड पर ज्यादा लोग रहते हैं, बहुत कम ना के बराबर। उत्तरी पोल वाला जो क्षेत्र है, साइबेरिया वाला क्षेत्र है, वहां पर बहुत से लोग हैं क्या, नहीं। आप ऑस्ट्रेलिया में चले जाओ, ऑस्ट्रेलिया का जो पूर्वी भाग है जनसंख्या ज्यादा है, पश्चिम में डेजर्ट है, वहां पर क्या होगा, कम लोग मिलेंगे। अफ्रीका में चले जाओ, इक्वेटर वाला जो क्षेत्र है अफ्रीका का, वहां पर जनघनत्व तो कम है। सहारा के मरुस्थल में जनघनत्व तो क्या है, कम है। सहारा के बगल में अगर आप देखो तो जो गल्फ कंट्रीज हैं जहां पर मरुस्थल है, वहां पर भी पॉपुलेशन कम है, वो तो बाहर से लोग वहां पर कुछ चले गए हैं तो आपको वहां पर भीड़ दिखाई देती है। इसी तरह से आप दक्षिण अमेरिका में चले जाओ तो पूरा एंडीज पर्वत वाला जो क्षेत्र है, अमेजन बेसिन वाला क्षेत्र है, कम जनघनत्व वाला देखने को मिलेगा। इसी तरह से अगर आप कनाडा में चलो जाओ तो उत्तरी जो भाग है जनघनत्व कम देखने को मिलेगा। इसी तरह जो स्कैंडिनेवियन कंट्री है, फिनलैंड, नॉर्वे और स्वीडन वाला है, वहां पर चले जाओ, जनघनत्व तो क्या होगा, कम देखने को मिलेगा। तो यही चीज यहां पर लिखी हुई है, क्लियर है, यही चीज यहां पर लिखी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जनसंख्या के असमान वितरण के कई कारण हैं, कई कारण हैं, मतलब कि जनसंख्या की असमानता का कोई एक कारण नहीं है। अर्थात आप ये नहीं कह सकते हो कि जनसंख्या का संबंध सिर्फ कृषि से है। बहुत सी चीजें जनसंख्या को या जनसंख्या के वितरण को क्या करती है, प्रभावित करती है। इसका एक लेटेस्ट एग्जाम्पल आप देखो, लेटेस्ट एग्जाम्पल आपको देखना होगा रूस और यूक्रेन के विवाद को। किसको देखना होगा? रूस और यूक्रेन के विवाद। रूस और यूक्रेन का विवाद हुआ, युद्ध शुरू हुआ। युद्ध शुरू होने के वजह से क्या हुआ, एक बड़ी आबादी यूक्रेन से पहले उसने यूक्रेन को छोड़ा। अब आप देखेंगे तो जब रूस ने कहा है कि हम क्या करेंगे और लोगों को और रूस के सैनिकों को हम डिप्लॉय करेंगे यूक्रेन में, तो यहाँ वहाँ के युवा क्या कर रहे हैं, देश छोड़ रहे हैं। और वहाँ पर न्यूक्लियर अटैक तक की बात आ गई है। तो रूस के लोग भी अब कह रहे हैं कि भैया देश छोड़ दो, पता नहीं अमेरिका कब रूस पर हमला कर दे, रूस कब यूक्रेन पर हमला कर दे, कुछ पता नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, जनसंख्या का वितरण तुरंत क्या हो गया, चेंज हो गया।
अब जहां पर ये लोग यूक्रेन के लोग गए होंगे, जहां पर रूस के लोग जा रहे हैं, वहां पर जनसंख्या क्या हो गई, ज़्यादा हो गई। और जहां से ये लोग गए, यूक्रेन से गए, रूस से गए, वहां पर जनसंख्या क्या हो गई, कम हो गई। तो इसी तरह से बहुत सी घटनाएं होती रहती हैं और जब घटनाएं ऐसी होती हैं तो इससे क्या होता है, जनसंख्या का जो वितरण है वह प्रभावित होता है। आप रोहिंग्या को देख सकते हो। रोहिंग्या अगर देखा जाए तो पहले कहाँ, सिर्फ म्यांमार में रहते थे और म्यांमार में रहने वाले वहाँ की जनसंख्या, रोहिंग्या वहाँ की जनसंख्या के भाग थे। लेकिन क्या हुआ, फिर संघर्ष हुआ और उस संघर्ष में यह आरोप लगता है म्यांमार पर कि उसने क्या किया, कत्लेआम किया। तो आज रोहिंग्या दूसरे देशों में शरण लिए हुए हैं, तो जहां पर ये शरण लिए हुए हैं वहां की जनसंख्या क्या हो गई, बढ़ गई। ठीक इसी तरह से देखो कि जब क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो क्लाइमेट चेंज के कारण कई जगहों पर फ्रेश वाटर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो फ्रेश वाटर जब कहीं पर कम हो रहा है तो वहां से लोग क्या कर रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं। ठीक इसी तरह से भारत में आप देख लो, एक गांव से दूसरे गांव, एक गांव से दूसरे शहर, एक शहर से दूसरे शहर, जनसंख्या का क्या हो रहा है, यह हस्तांत, जनसंख्या एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रही है। इससे भी तो क्या होगा, जनसंख्या का वितरण प्रभावित होगा। कुल मिलाकर यहाँ पर यह कहा गया है कि जनसंख्या का वितरण किसी एक चीज से डिफाइन नहीं होता, किन किन चीज़ों से होता है, कौन से फैक्टर होते हैं, किस तरह से वो कार्य करते हैं, उस पर हम कल बात करेंगे। आज सिर्फ आपको इसका इंट्रोडक्शन, तो बाकी सब कुछ आप देख सकते हैं हिंदी और इंग्लिश में डेली क्लास में आपको मिलेगा। कंटेंट काफ़ी शानदार मिलने वाला है। आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट सूचना ये है कि इस समय अनअकैडमी के Subscription पर, इस समय अनअकैडमी के Subscription पर 20% डिस्काउंट मिल रहा है। तो किसी भी स्टूडेंट को अगर अपनी upsc की तैयारी, upsc CSE की तैयारी को अंतिम परिणाम देना है, उनको लगता है कि पूरा सिलेबस एक तरफ से अच्छे से कंप्लीट हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर अनअकैडमी का Subscription ले सकते हो, 20% डिस्काउंट मिल रहा है। कैसी जानकारी लोगे कोर्स का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, मेरा टेलीग्राम चैनल है जिसका नाम है Sunil Verma अनअकैडमी, उसको ज्वाइन कर लीजिए। उसको जब ज्वाइन कर लेंगे तो इससे क्या होगा, आप मुझे पर्सनल मैसेज भेज सकते हैं और मेरी टीम आपको कोर्स की जानकारी दे देगी। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं, कल भी ये क्लास होगी 5 बजे। ठीक है, कल भी मिलते हैं 5 बजे। Okay, thank you so much, thank you so much, thank you so much.